नूर साहब के पास एक बात समझे के लिए जाना चाहता हूँ, नूर साहब आखरी संख्षित चिपने आपसे चाहूँगा, कहते हैं मजभब असल में आतंगवादी नहीं बनाता, किसी भी आतंगवादी का कोई मजभब नहीं होता, लेकिन यहां ओग्र हिंदू बताकर उध देखिए दिनिश साब, मैं आप से एक बात कहूं, मैं साब बोलने वाला आदमी हूं, और यही वज़ा है कि पूरे हिंदुस्तान में लोग जानते हैं कि बरकती साब जब आते हैं, तो जूट और घलत से हम बहुत दूर हैं, आप ये बताईए कि ये डेबिट क्या है, करना है, अभी जीपी को बलन करना है, क्या ऐसा है, अगर ऐसा है, तो मुझे बढ़ाने की क्या दूर पली है, कि मैं तमाशा बनकर पूरी खौ़म के सामने रुस्वा हो जाऊं, आप हमें बताईए, कि आप क्या चाहते हैं, आपका डेबिट बता रहा है कि आपको आंग्ल आपको बैटने वाले को आपको बोलने जाते हैं, उससे उनकी तरफ मुकातब होते हैं, हम भी तो बोलना चाहते हैं, हम भी तो मुस्लमानों के लिए कुछ कहें, हम भी तो ये कहम पर जुल्म हुआ हैं नहीं जुल्म, नहीं एक सेकंड, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, हाँ ये वैसे ये बात सही है कि कुछ अलगी तरह का राग अलाप कर, जिस तरफ कोरस जा रहा हो कुछ से कुछ अलग छेड़कर लोगों के दिमाग बे बने रहा जा सकता है, लेकिन मैं ये जानना चा आप जैसा मैंने आपसे पहले कहा, जहां एक पन्ने पर ये कहती है कि ये जो फैसला है वो एक जुट करने वाला है और खाई को पाटने वाला है, वहीं पर इस फैसले पर वो कहीं न कहीं प्रकारांतर से दूसरे शब्दों में सवाल भी उठा रहे हैं, जिसको जहां पर ज झाल